हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर। ये सभी क्वेश्चंस आपके ऑब्जेक्टिव रूम में थे। किसमें? ऑब्जेक्टिव रूम में। एक तरह से आप लोग mp gk का मॉक टेस्ट कह सकते हैं। तो इस तरह के हम लोग 19 टेस्ट अभी तक ख़त्म कर चुके हैं। ये आपका 20वां टेस्ट है। कौन सा? 20वें नंबर का। तो 20वें नंबर का टेस्ट है। तो टेस्ट आप लोग देते कब हैं, परीक्षा देते कब हैं? जब आपकी तैयारी एक अच्छे लेवल पर पहुंच जाती है। उससे पहले आप लोग कई तरह से, कई प्लेटफॉर्म से आप अपना वो सब्जेक्ट कवर करते हैं। तो इसमें भी वैसा ही करना है आपको। मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को अच्छे से कवर कर लीजिए पहले, ठीक है, डिटेल के साथ पढ़ लीजिए और उसके बाद मॉक टेस्ट लगाइए और परीक्षाएं भी दीजिए। तो इस तरह के हम लोगों ने भी आपका मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है और ये आपका सामान्य ज्ञान MPPSC लेवल का है। अगर आप उसे कवर कर लेते हैं तो आपका कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेगा, फिर चाहे आपका व्यापम हो कोई या फिर MPPSC। तो उसमें आपका 17 घंटे की क्लास ली है हम लोगों ने और चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ा है बहुत साधारण शब्दों में। तो ये 17 घंटे की क्लास एक पूरी है। ये आपकी सुपरफास्ट रिवीजन के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची है उसमें डली हुई है, ठीक है, वहाँ जाकर देख सकते हैं आप। तो चलिए हम लोग 20वें टेस्ट का पहला क्वेश्चन देखते हैं। बेवार झूम खेती किस जनजाति में प्रचलित है? बेवार झूम खेती किस जनजाति में प्रचलित है? ये आपकी बेगा में है। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या होगा इसमें? ए ऑप्शन सही होगा। अगर क्वेश्चन नंबर 2 की बात करें हम लोग, मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति पाई जाती है? मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति पाई जाती है? तो ये थी आपका झाबुआ। क्या इसमें? झाबुआ में। क्वेश्चन नंबर 2 में भी आपका ए सही है। क्वेश्चन है हमारा तीसरा, मध्य प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम जनजाति जनसंख्या पाई जाती है? तो भिंड। अनु, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति झाबुआ जिले में और न्यूनतम भिंड में, याद रखना है। पातालकोट छिंदवाड़ा में कौन सी जनजाति रहती है? तो ये आपकी भारिया। पता है आपको 2019 तक आपका जो भी MPPSC होता था पेपर, इसमें इस तरह के क्वेश्चन जनजातियों से और जो आपके एक्ट थे उनसे अधिकतर क्वेश्चंस पूछे जाते थे। तो एक बहुत बड़ा हिस्सा क्वेश्चनों का इन्हीं क्षेत्र से बनता था। लेकिन जैसा कि आपको पता होगा 2020 से आपका मध्य मध्य प्रदेश MPPSC ने, लोक सेवा आयोग ने, यानी कि वहाँ सिलेबस चेंज किया है और इन तीनों एक्टों को हटा दिया गया है। तो अब हो सकता है क्वेश्चन तो आएंगे, ऐसा नहीं कि सिलेबस से पूरा हट गया हो, तो क्वेश्चन तो पूछते रहेंगे घुमा फिरा के, तो आप लोगों को पढ़ते रहना है, क्योंकि आपको जैसा कि पता होगा कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनजातीय क्षेत्र पाए जाते हैं, तो इनसे क्वेश्चंस पूछते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। गोल गधेड़ो विवाह प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है? तो गोल गधेड़ो विवाह प्रथा आपकी भील जनजाति में पाई जाती है। किसमें? भील में। क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपके सामने छठवां, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। पहाड़ी कोरबा, जसपुर, बेगा, मंडला, भारिया, पातालकोट, छिंदवाड़ा, सहरिया, ग्वालियर। तो क्वेश्चन नंबर छठवें में आपका ए ऑप्शन सही होगा। अब आप यहाँ सोच सकते हैं कि अगर आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को डिटेल के साथ नहीं पढ़ा, यानी कि विस्तार के साथ नहीं पढ़ा है, तो आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर पाएंगे? ये तो तभी कर सकते हैं आप लोग जब आपने डिटेल में सब कुछ पढ़ा हो। तो इसलिए पहले मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को पढ़ लिया जी। ठीक, क्वेश्चन है सात, आदिम जाति कोरकू मध्य प्रदेश में कहाँ पाई जाती है? आदिम जाति कोरकू आपके मध्य प्रदेश के दक्षिणी जिलों में पाई जाती है, दक्षिण के जिलों में। ठीक है, साथ में क्या होगा? A option. क्वेश्चन है आपका आठ, सहरिया जनजाति के निवास स्थान को क्या कहते हैं? सहराना। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या होगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा आपका। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ के बारे में। क्या है क्वेश्चन हमारा नौ? घोटुल तथा बाड़ा परंपराएं किस जनजाति में पाई जाती हैं? तो एक गोंड जनजाति में पाई जाती हैं। नौ में आपका बी होगा। नौ में क्या होगा? बी ऑप्शन सही। क्वेश्चन है उसके बाद दस, चटकोरा किस जनजाति का नृत्य है? चटकोरा किस जनजाति का नृत्य है? एक कोरकू जनजाति का नृत्य है।
क्वेश्चन है हमारा ग्यारह, हलवा जनजाति किस जिले में पाई जाती है? मध्य प्रदेश में हलवा जनजाति किस जिले में पाई जाती है? ये आपकी बालाघाट जिले में पाई जाती है। ग्यारह में आपका बी होगा। क्वेश्चन है बारह, निम्न में से कौन सी उपजाति भील की नहीं है? पटलिया है, भिलाला है, बरेला है, लेकिन पंडो नहीं है। तो बारह में क्या होगा? डी। बारह में आपका डी ऑप्शन सही होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। कंवार जनजाति निम्न में से किस जिले में पाई जाती है? तो कंवार जनजाति आपकी शहडोल में पाई जाती है, मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में। क्वेश्चन है हमारा चौदह, टांडा निम्न में से किस जनजाति से संबंधित है? ये आपका बंजारा जनजाति से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका डी होगा। क्वेश्चन है आपका पंद्रहवा, क्या है? कत्था उद्योग से कौन सी जनजाति जुड़ी है? कत्था उद्योग से आपकी खैरवार खैरवार जनजाति जुड़ी हुई है। पंद्रह में क्या होगा आपका? A option. क्वेश्चन है सोलह, नहाला किस जनजाति की उपजाति है? नहाला आपकी कोरकू जनजाति की उपजाति है। सोलह में आपका सी होगा। सोलह में क्या होगा? सी। फिर है आपका सत्रह क्वेश्चन, सेला नृत्य किस जनजाति का प्रमुख नृत्य है? ये आपका बेगा जनजाति का प्रमुख नृत्य है। सत्रह में आपका सत्रह में ए। क्वेश्चन है अठारह, फारसी भाषा में शहर का अर्थ क्या होता है? फारसी भाषा में शहर का अर्थ क्या होता है? तो अठारह में आपका बी होगा, जंगल। क्या होता है? जंगल होता है। क्वेश्चन है हमारा उन्नीस, क्या है? लम सेना किस जनजाति की विवाह प्रथा है? लम सेना आपकी बेगा जनजाति की विवाह विवाह प्रथा है। उन्नीस में क्या होगा आपका? डी। उन्नीस में डी। क्वेश्चन है हमारा बीस, क्या है क्वेश्चन? जनजातियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी कि हमें सही कथन चुनना है। ये कथन है, देश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं, सही बात है। बी को कथन है, वर्ष उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में इनकी कुल संख्या अड़तीस दशमलव नौ लाख थी, सही है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में जनजातियों की संख्या एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हजार सात सौ चौरासी हो गई है, ये भी सही है, यानी कि उपयुक्त सभी होगा।
बीस में आपके ए बी सी तीनों कथन सही है, यानी कि बीस में आपका नौ, बीस में डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, फिर है आपका क्वेश्चन इक्कीस, राज्य की कुल जनसंख्या में जनजातियों की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? यानी कि राज्य में कुल जो जनसंख्या है उसमें कितने प्रतिशत आपकी जनजाति है, जनजातियां हैं? तो इसमें आपकी इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में क्या होगा आपका? ए, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अब बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बाईस की। गोंड जनजाति के संदर्भ में कौन से कथन सही नहीं है? सही नहीं है कथन, यानी कि असत्य कथन देखना है। गोंड जनजाति मध्य प्रदेश के सभी जिलों में फैली हुई है, ये सही है। नर्मदा के दोनों ओर विंध्य और विंध्य सतपुड़ा के पहाड़ी क्षेत्रों में इनका अधिक साकेंद्रण है, ये भी सही है। गोंड शब्द की उत्पत्ति द्रविड़ भाषा की कौंड शब्द से हुई है, ये आपका गलत है, यानी कि बाईस में आपका सी ऑप्शन असत्य है, सही नहीं है। ठीक है, बाईस में क्या होगा आपका? सी। क्वेश्चन है हमारा तेईस। क्वेश्चन क्या है तेईस? मध्य प्रदेश में सिडोली प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? मध्य प्रदेश में सिडोली प्रथा आपकी कोरकू जनजाति में प्रचलित है, याद रखना, सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भील जनजाति मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र यानी कि धार, झाबुआ और पश्चिमी निमाड़ जिलों में निवास करती है। भील शब्द की उत्पत्ति द्रविड़ भाषा की भील से हुई है, जिसका अर्थ होता है धनुष। चूंकि यह जनजाति धनुर्विद्या में निपुण होती है इसलिए इसे भील कहा गया है। ये भी आपका सही है, यानी कि क्वेश्चन नंबर चौबीस में आपके दोनों कथन सही होंगे। ठीक है, तो चलिए ये था आपका बीसवां टेस्ट। अगली क्लास में हम लोग इक्कीसवें टेस्ट के बारे में बात करेंगे आपके। ठीक है।